हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं अयोध्या कांड, यानी अयोध्या के अंतर्गत जो अयोध्या राम मंदिर का निर्माण हुआ है उसकी विशेषताओं का हम यहाँ पर जो है जानेंगे और समझेंगे। साथ में राम मंदिर से जुड़ी महत्वपूर्ण बातों का भी हम यहाँ एनालाइज करेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। यहाँ पर वो बातें जो आज तक आपने नहीं जाना है, नहीं पता है, तो आज हमारे समक्ष सारी बातों का जो है खुलासा होगा और आपको इस सब बातों को जो है मैं अवगत करवाऊंगा, और वो भी काफ़ी दिलचस्प रूप में। ये हिंदी इंग्लिश दोनों ही माध्यम में रहेंगे, तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा समझना। यहाँ पर जो है हम बात राम मंदिर से जुड़ी हर एक घटनाओं का विश्लेषण करेंगे और जानेंगे और हर एक बात के आपके समक्ष रखेंगे, वो भी एमसीक्यू के अंतर्गत। चलिए देखते हैं हमारा आज एमसीक्यू क्या कहता है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है अयोध्या कांड। देखा जाए तो यहाँ पर हम अयोध्या के जो नए निर्माण हुए हैं मंदिर, उसके विषय में हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू को जो है एनालाइज करेंगे, जो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, क्योंकि जो चीज़ हो जाती है वो इतिहास हो जाता है और इतिहास के क्वेश्चन जो है हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। लेकिन अभी रिसेंटली हमारे समक्ष ये सब चीज़ हुआ है तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है किसके बारे में जानना। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर जो है अयोध्या जो नए निर्माण हुए हैं मंदिर, उसके विषय में हम क्या जान सकते हैं। यहाँ पर Tripan study centre आपके समक्ष जो है एमसीक्यू के फॉर्म में कुछ क्वेश्चन लाए हैं जो जिसको आपको जानना चाहिए और समझना चाहिए। सबसे पहली बात अगर करें हम यहाँ पर, तो यहाँ क्वेश्चन है कि कौन सा महाकाव्य मुख्य रूप से भगवान राम और अयोध्या से जुड़ा हुआ है। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन सभी बच्चे जानते भी होंगे, समझते भी होंगे कि कौन सा महाकाव्य मुख्य रूप से भगवान राम और अयोध्या से जुड़ा हुआ है। देखा जाए तो महाभारत जो है, बी रामायण, दूसरा सी भगवत गीता और डी स्कंद पुराण। देखिए इसका आंसर डायरेक्ट आपको पता होगा, आप अपना आंसर जो है कमेंट करके या मुझे जो है अपने कॉपी पे भी लिख के बता सकते हो। बाद में मुझे जो है इसको एनालाइज करने के लिए आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो आपने अपना क्वेश्चन सोच लिया होगा। देखिए कौन सा महाकाव्य मुख्य रूप से भगवान राम और अयोध्या से जुड़ा हुआ है। देखिए महाभारत तो देखा जाए तो श्री कृष्ण से जुड़े हुए हैं और श्री कृष्ण ने भगवत गीता में ही जो है सारी बातों का जो है उल्लेख किया है, लेकिन यहाँ भगवान राम और अयोध्या से जुड़ी बातें हैं।
तो देखा जाए तो इसका आंसर बी सही है, रामायण। रामायण ही है महाकाव्य है जो मुख्य रूप से भगवान राम और अयोध्या से जुड़ा हुआ है। आपको बता दूँ कि भारतवर्ष में दो महाकाव्य हैं, दो दो महाकाव्य हैं, महाभारत और रामायण, जिसका अपना एक विशेष स्थान भारतीयों के दिलों में बसा हुआ है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। देखिए क्वेश्चन बहुत ही क्लियर है कि उन्नीस सौ बिरानवे में विवादित स्थल पर ढहा गए ढांचे का क्या नाम था। आपको बता दूँ कि जो यो ये जो नया अयोध्या मंदिर बनी है रामलला की, इसको जो है बहुत दिन पहले इस पर बहुत से संघर्ष लोगों ने किया, बहुत से लोगों ने बलिदान दिया और उन्नीस सौ बावन में इस विवाद पे जो है एक वहाँ पर एक स्थल थी जिसको ढहा गया। उस स्थल का नाम बताना है कि किस स्थल को जो है ढहा के जो है राम मंदिर का निर्माण करवाया गया। ये बाबर महल था, बी बाबरी मस्जिद था, सी अयोध्या दरबार था या डी सीता माता मंदिर। किसको ढा के जो है यहाँ पर अयोध्या मंदिर बनाई गई है। तो ये काफ़ी दिलचस्प क्वेश्चन है। कहते हैं बहुत से ऐसे राजा हुए जिन्होंने जो है हिंदुओं के बहुत से चिन्हों को नष्ट किए। अब समय आ गया है जहाँ पर जो है लोगों ने अपना जो खोया हुआ सम्मान था उसको उन्होंने ग्रहण किया है। तो कहते हैं ये बात हर एक समय काल के लिए सही नहीं होता है, क्योंकि किसी भी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा किसी को भी तोड़ना सही नहीं होता। कहते हैं जो बन चुका होता है वो महत्वपूर्ण होता है और वो सभी लोगों से के जो है भावनाओं से जुड़े हुए होते हैं। लेकिन क्या कहें, कहते हैं हमारे देश में भी बहुत से ऐसे कट्टरपंथी हैं जो एक दूसरे को धर्म को देखना पसंद नहीं करते हैं और इसी का जो है यहाँ पर परिणाम हुआ था। लेकिन देखा जाए तो बहुत से लोगों को मानना था कि यहाँ पर पहले से ही राम मंदिर थी, तो इसको जो है राजाओं ने ढा के जो है यहाँ पर जो है कुछ चीज़ों का निर्माण कराया। तो यही क्वेश्चन है कि किस चीज़ का निर्माण जो वहाँ पर पहले थी जिसको तोड़ के जो है राम मंदिर का निर्माण करवाया गया। तो आप क्वेश्चन समझ गए हो कि उन्नीस सौ बिरानवे में विवादित स्थल पर ढाए गए ढांचे का क्या नाम था। तो आप अपना आंसर समझ गए होंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए देखा जाए तो बाबर महल, बाबर महल पे इतना विवादित तो हो नहीं सका, ठीक है। और सीता माता मंदिर अगर, क्योंकि अयोध्या का अगर यहाँ पर मंदिर बनाई गई है तो सीता माता मंदिर तो होगी नहीं, ठीक है। सी अयोध्या दरबार भी नहीं होगा क्योंकि ये तो राम से जुड़ा हुआ है, तो राम का फिर तोड़ के बनाना संभव नहीं है। और भी विवादित बात, विवादित सबसे बड़ी बात यहाँ पर आ जाती है। तो बाबर महल में तो हो सकती है विवादित, क्योंकि ये जो है बाबरों के द्वारा बनाया गया था। तो देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन बी सही है, बाबरी मस्जिद को जो है तोड़ के जो है यहाँ पर राम मंदिर का निर्माण करवाया गया अयोध्या में। तो ये विवाद हुई थी उन्नीस सौ बावन में और इसको जो है आज इसको जो है कंप्लीट किया गया। तो ऑप्शन आप बी के साथ जा सकते हो, बाबरी मस्जिद को तोड़ के जो है यहाँ पर अयोध्या मंदिर का निर्माण करवाया गया, रामलला का जो है मंदिर का निर्माण करवाया गया। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर के निर्माण की अनुमानित लागत क्या है। देखिए, जो अयोध्या राम मंदिर का निर्माण करवाया जा रहा है उसका जो है अनुमानित लागत कितना कितना रुपया जो है खर्च हो सकता है। तो ये काफ़ी दिलचस्प यहाँ पर क्वेश्चन है कि जो अयोध्या राम मंदिर का निर्माण हो रहा है उसमें अनुमानित कितना जो है पैसे खर्च हो सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है ए एक हज़ार करोड़, बी एक हज़ार पाँच सौ करोड़, सी एक एक हज़ार आठ सौ करोड़, डी दो हज़ार करोड़। देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन है कि किसी भी चीज़ के निर्माण के लिए देश के पैसा बहुत ही लगते हैं, इसलिए कभी भी कोई भी धरोहर है उसको तोड़ना नहीं चाहिए। वो धरोहर काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं एक तो तोड़ जाते हैं फिर दूसरा का जो है प्रभाव पड़ता है। और इसका आपको पता है अगर इतना पैसे खर्च हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि देश में बहुत सी चीज़ों पर जो है सरकार के द्वारा टैक्स बढ़ाई जाएगी, क्योंकि जनरल सी बात है सरकार ये पैसे जो है हम लोगों से ही लेती है। तो इसका मतलब है कि इस पर टैक्स बढ़ेगी, लोगों को जो है महंगाइयों का और भी सामना करना पड़ सकता है। बेशक लोग खुश हैं लेकिन इसकी महँगाई से भी उनको जो है दो चार हाथ करना पड़ सकता है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। कहते हैं कुछ पाने के लिए हमें कुछ खोना भी पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन बहुत काफ़ी दिलचस्प है, आप अपना आंसर जो है दे सकते हो या सोच सकते हो, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। देखिए, अयोध्या राम मंदिर के निर्माण की अनुमानित लागत जो है कम से कम यहाँ पर इसके निर्माण में लग जाएगा एक हज़ार आठ सौ करोड़, यानी सी ऑप्शन सही है कि यहाँ पर अनुमानित लागत जो निश्चित की गई है एक हज़ार आठ सौ करोड़, उससे ऊपर भी लग सकती है, कम भी हो सकती है, लेकिन ये यहाँ पर रखा गया है एवरेज सी एक सौ, एक हज़ार आठ सौ करोड़ का जो है लागत लगने वाली है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहता है एग्जाम व्यू से। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है राम मंदिर के नींव में इस्तेमाल किए गए काले पत्थर यानी शालिग्राम शिला का क्या महत्व है। देखिए, जो शालिग्राम शिला है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये इसका इस्तेमाल क्यों किया गया राम मंदिर के निर्माण में, तो ये भी काफ़ी खासियत है। तो यही क्वेश्चन हमसे पूछा गया है।
कि राम मंदिर के निर्माण में इस्तेमाल किए गए काले पत्थर यानी शाल, शालिग्राम शिला का क्या महत्व है। ये ऑप्शन है भगवान राम के पद चिन्ह का प्रतिनिधित्व करता है, बी भगवान विष्णु का प्रतीक है, सी एक पवित्र जो है तीर्थ स्थल माना जाता है, या डी माना जाता है कि यह उल्का पिंड है। देखिए कोई भी बात हो, लेकिन अगर हम धर्म के अंतर्गत देखें तो इसका अपना एक महत्व है। शालिग्राम शिला का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। तो आप अपना आंसर जो है सोच सकते हो, क्योंकि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आपने अपना सा आंसर सोच लिया होगा, अपना आंसर तैयार कर लिया होगा। देखा जाए तो मैं आपको बताऊँ कि राम मंदिर की नींव में इस्तेमाल किए गए काले पत्थर यानी शालिग्राम शिला का एक विशेष महत्व है और ये भगवान राम के पद चिन्ह का प्रतिबिंब नहीं करता है, यानी ए ऑप्शन यहाँ पर गलत है। देखा जाए तो शालिग्राम शिला जो है भगवान विष्णु का प्रतीक है, ठीक है, भगवान विष्णु का ये प्रतीक है, इसलिए इसका इस्तेमाल की गई। और आपको पता ही होगा कि भगवान विष्णु का जो है अवतार के रूप में राम को जाना जाता है, तो इसीलिए इन इस जो है शालिग्राम शिला का यहाँ पर जो है नींव रखी गई, पत्थर रखे गए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर दर्शाई गई है कि राम मंदिर के नींव में इस्तेमाल किए काले पत्थर जो ग्राम शिला है, इसका ये महत्व है कि ये भगवान विष्णु का प्रतीक है। यानी बी ऑप्शन आपके समक्ष सही है, बी ऑप्शन आप अपने एग्जाम के अंतर्गत लगा सकते हो। उसके पश्चात हमारे समक्ष क्वेश्चन आता है कि अयोध्या के निकट बहने वाली पवित्र नदी का क्या नाम है। देखिए अयोध्या के निकट बहने वाली पवित्र नदी जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका अपना महत्वपूर्ण स्थान है। हमारे समक्ष ऑप्शन है गंगा, बी है यमुना, सी है सरयू, डी है नर्मदा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप यहाँ पर जो है अपना आंसर सोच सकते हो, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो आप अपना आंसर सोच लिए होगे, अपना विचार कर लिए होगे। देखिए अयोध्या के निकट बहने वाली पवित्र नदी का नाम आप सोच रहे हो कि गंगा है, गंगा पवित्र नदियों के नाम से जाना जाता है, लेकिन नहीं, ये गंगा नहीं है। यहाँ पर बी यमुना भी नहीं है, बी यमुना भी गलत जाएगा। सी सरयू, हाँ सी सरयू सही है, क्योंकि सरयू नदी पे लोग जो है स्नान किए हैं और जो है रामचंद्र जी के जो है प्राण प्रतिष्ठा में सम्मिलित भी हुए हैं और उनके जो है काफ़ी उत्सव मनाई गई है, जो कि पूरे विश्व में विख्यात हुआ है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि पूरे विश्व जो है इसकी खुशियाँ मना रही थी, लेकिन हमारे देश के विपक्षी नेता सब जो है इस सम्मेलन में पार्टिसिपेट नहीं किए। ये बहुत ही विचित्र बात है कि पूरा विश्व जो है खुशी मना रही है, लेकिन हमारे देश के जो है विपक्षी नेता है वो उनको इससे कुछ भी खुशी नहीं मिली है। आखिर क्यों नहीं मिली है, किस लिए नहीं मिली है? तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आखिर विपक्षी नेता क्या हिंदू धर्म के नहीं थे जिन्होंने एक भी जो है व्यक्ति ने पार्टिसिपेट नहीं किया है? तो ये बहुत बड़ा प्रश्न उठता है और ये क्वेश्चन आपके लिए भी मैं छोड़ देता हूँ कि आखिर विपक्षी पार्टी के नेता जो हैं इस राम मंदिर के निर्माण में और इसके जो है प्राण प्रतिष्ठा में क्यों सम्मिलित नहीं हुए हैं? अगर आपको आंसर पता होगा तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए। इसी के साथ जो है हमारा यहाँ क्वेश्चन का जो है ये पार्ट ख़त्म हो जाता है। हम अगले पार्ट में मिलेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो ये क्वेश्चन हमने किया है काफ़ी महत्वपूर्ण है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है। कहते हैं ना, जो बीत जाता है वो इतिहास हो जाता है और इतिहास का क्वेश्चन हमेशा ही कोई भी एग्ज़ाम के लिए भी ये महत्वपूर्ण रह जाता है। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि ये मंदिर काफ़ी चर्चा का विषय बना रहा है क्योंकि इसमें बहुत से जो है कार्य निहित थे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। और देखा जाए तो क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण थे जो मैंने आपके समक्ष रखा। तो इसको अच्छे से एनालाइज कीजिए, समझिए और अपने एग्ज़ाम की जो है तैयारी कीजिए, क्योंकि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर इस क्वेश्चनों के आप समर्थक हो तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। और ये वीडियो हर एक बच्चों के लिए महत्वपूर्ण होगा, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि क्वेश्चन तो कहीं भी आ जाएगा। आपको पता है कि आजकल पैसेज रूप में जो है बोर्डों में एग्जाम में आते हैं, तो वहाँ पर पैराग्राफ जो है इसी के क्वेश्चन के दे देंगे, अब पूछ लिया जाएगा क्वेश्चन। तो ये हर के लिए इंपॉर्टेंट है, तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन का सिलसिला रुकने वाला नहीं है। कहते हैं आप जो मर्जी करो, लेकिन हम तो रुकने वाले अब है नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि एट्थ से लेके एम ए तक के बच्चों के लिए सारे वीडियो उपलब्ध हैं और हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी एमसीक्यू यहाँ उपलब्ध है। तो यहाँ पर बहुत ही विस्तृत Tripan study centre है। एक बार अगर आप जुड़ जाइएगा तो मुझे नहीं लगता कि आप कहीं और दोबारा जाइएगा। तो जनरल सी बात है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।